ओ बाबा तेरी मुरली बड़ी है निराली। ओ बाबा तेरी मुरली बड़ी है निराली।
मीठे बच्चे, बाप आए हैं सुख शांति की मनोकामना पूरी करने। तुम शांति चाहते हो तो इन ऑर्गन से डिटेच हो जाओ, अपने स्वधर्म में टिको। प्रश्न, पूज्य बनने का पुरुषार्थ क्या है? तुम्हारी पूजा क्यों होती है? उत्तर, पूज्य बनने के लिए विश्व को पावन बनाने की सेवा में मददगार बनो। जो जीव की आत्माएँ बाप को मदद करती है, उनकी बाप के साथ साथ पूजा होती है। तुम बच्चे शिव बाबा के साथ शालिग्राम रूप में भी पूजे जाते हो तो फिर साकार में लक्ष्मी नारायण व देवी देवता के रूप में भी पूजे जाते हो। तुमने पूज्य और पुजारी के रहस्य को भी समझा है। गीत है, माता ओ माता, तू है सबकी भाग्य विधाता। ओम शांति। माताओं को सौभाग्यशाली बनाने वाला ज़रूर पिता ही है। महिमा तो एक ही है, महिमा तो एक ही गाई जाती है। सभी का सदगति दाता एक है। याद भी उस एक को करना पड़ता है। यह तो तुम बच्चों की महिमा है। तुम जानते हो हमको दुर्भाग्यशाली से सौभाग्यशाली बनाने वाला बाप है। भारत सौभाग्यशाली था, फिर भारत सौ प्रतिशत दुर्भाग्यशाली बना है। भारत पर ही कहानी है। इन माताओं को सौभाग्यशाली बनाने वाला बाप ठहरा, जिसको तुम बच्चे जानते हो, उनके साथ तुम्हारा योग है। तुम जानते हो उनकी यह सारी रचना है, दूसरा कोई मनुष्य इस रचना और रचता को नहीं जानते हैं। ये चित्र आदि किसने बनवाए हैं? तुम कहेंगे शिव बाबा ने। किस द्वारा? फिर भी माता व साकार पिता द्वारा कहेंगे। अभी तुम बच्चों की बुद्धि में सारा सृष्टि रूपी झाड़ है। सृष्टि कितनी बड़ी है। वास्को डी गामा ने सारी धरती का चक्र लगाया। पिछाड़ी में सागर ही सागर है, आकाश ही आकाश और कुछ नहीं। यह सब तुमने स्कूल में पढ़ा होगा। बाप फिर सब बातें नटशेल में समझाते हैं। तुम जानते हो भारत में पाँच हजार वर्ष पहले बरोबर सतयुग था। सतयुग में सिर्फ भारत था। भारत में भी कितने थोड़े होंगे। अभी तुम कहेंगे हम सूर्यवंशी राजधानी के थे। जमुना के कंठे पर श्री कृष्ण की राजधानी थी, ऐसा गाया जाता है। दिल्ली को ही परिस्तान कहते हैं। पहले पहले जरूर कोई की राजधानी होगी। तुम कहेंगे हम सूर्यवंशी राजधानी के थे, बाद में अलग अलग हो जाते हैं। तो प्रभाव वास्तव में जहाँ राज्य करते हैं वहाँ होता है। भारत का बहुत प्रभाव है। यह सब बातें तुम्हारी बुद्धि में टपकनी चाहिए, धारण करना होता है। शिव बाबा को ही फिर सोमनाथ ज्ञान का सागर कहते हैं। सोमनाथ नाम पुजारियों ने रखा है, असल नाम है शिव बाबा।
शिव किसको कहा जाता है? आत्माओं के बाप को। आत्मा तो बिंदी है। गाया जाता है परमपिता परमात्मा सुप्रीम सोल। सोल अर्थात आत्मा। आत्मा बड़ी छोटी नहीं होती है। बाप कहते हैं मैं भी इनमें प्रवेश करता हूँ तो कोई को मालूम नहीं पड़ता है, परंतु समझते भ्रुकुटी के बीच में छोटा सा स्टार है ना, तो कहेंगे मस्तक मणि, मस्तक में मणि है। मणि आत्मा को कहा जाता है। कहते सरफ के मस्तक में भी मणि होती है। ये सब बातें वास्तव में इस समय की है। आत्मा रूपी मणि प्रकाश करती है, वह भ्रुकुटी के बीच में रहती है। बाप तो तुम बच्चों को रोज नई नई बातें समझाते रहते हैं। मुख्य बात समझनी है, मैं स्वदर्शन चक्रधारी हूँ। बाप कहते हैं मेरी जो आत्मा है जिसको परम आत्मा कहते हैं, मैं जन्म मरण रहित हूँ, मैं आता जरूर हूँ। निराकार का मंदिर बना हुआ है, आगे यह ज्ञान नहीं था। जरूर निराकार ने आकर कुछ किया है। निराकार आती है फैमिली में है। लक्ष्मी नारायण की आत्मा भी आती है, उनको भी शरीर दिखाते हैं। लिंग रूप एक ही शिव का दिखाते हैं। शिव के मंदिर में शिवलिंग के साथ फिर शालिग्राम भी है। ऐसे नहीं श्री कृष्ण के व लक्ष्मी नारायण के मंदिर में शालिग्राम दिखाते हैं। तो सिद्ध होता है एक बाप के यह सब बच्चे हैं। आत्मा की भी पूजा होती है तो देवताओं की भी पूजा होती है। रुद्र यज्ञ कहते हैं ना, बाप ने यह यज्ञ रचा है जीव आत्माओं द्वारा। जैसे बाप की पूजा होती है वैसे तुम्हारी आत्मा की भी पूजा जरूर होनी चाहिए। फिर साकार में जो लक्ष्मी नारायण बनते हैं उनकी पूजा होती है। वही नाम चला आता है। या तुम आत्माएं सर्विस कर रही हो इस शरीर द्वारा, इसीलिए तुम आत्माओं की पूजा होती है। शिव बाबा कहते हैं मैं भी इनसे बहुत भारी सर्विस करता हूँ, इसलिए पहले पहले मेरी पूजा होती है। फिर जिन आत्माओं द्वारा सर्विस करता हूँ, सारे विश्व को पवित्र बनाता हूँ, उन्हों की भी पूजा जरूर होनी चाहिए। सबकी पूजा करते हैं, कम से कम लाख शालिग्राम बनाते हैं। सेठ लोग रुद्र यज्ञ रचवाते हैं तो कोई पाँच हजार, कोई दस हजार, कोई लाख शालिग्राम भी बनवाते हैं। यह है परमात्मा और आत्माओं की पूजा। बाप समझाते हैं तुम आत्मा इस, इस शरीर द्वारा सेवा कर रही हो। सबसे जास्ती सर्विस शिव बाबा करते हैं और फिर तुम्हारे द्वारा कराते हैं, तो तुम आत्माओं की पूजा होती है। बाप के साथ पहले पहले तुम्हारी महिमा आनी चाहिए। जानते कोई भी नहीं है, न रुद्र को न शालिग्राम को जानते हैं। जिन्होंने राज्य भाग्य पाया, अभी तुम राज्य पा रहे हो। पूजा मुख्य की होती है, वह है लक्ष्मी नारायण, जिनकी डिनास्टी गाई हुई है। उन्होंने यह भी राज्य कोई की मदद से लिया होगा ना। तुम बच्चों की मदद से राजधानी स्थापन होती है। बड़ी मीठी बातें हैं, नटशेल में बाबा समझाते रहते हैं ताकि धारण भी कर सको। मुख्य धारणा की बात है, मुझ बाप को याद करो।
तुम्हारी आत्मा में भी झाड़ और चक्र की नॉलेज है। नंबर वन सबसे पूज्य शिव बाबा आत्माओं का बाप है, जो तुमको बैठ ऐसा लायक बनाते हैं। तुम आत्माओं की पूजा होती है। हम पूज्य और पुजारी कैसे बनते हैं, सो अब समझते हो। भारतवासी ही पूज्य और पुजारी बनते हैं। अभी सब पुजारी है, फिर पूज्य होंगे। वहाँ फिर कोई पुजारी भगत नहीं होगा। उन्हों को भगवती भगवान जरूर भगवान ने ही बनाया होगा। अब भगवान निराकार है या साकार? साकार में उच्च ते उच्च लक्ष्मी नारायण है, उन्हों को ऐसा बनाने वाला है निराकार, इसलिए निराकार की पूजा होती है। यह सब बातें तुम बच्चों को समझाई जाती है। पहले पहले बाप में नीचे रखना है, बरोबर हम आत्माओं का बाप वह है। कोई कहे हे भगवान, हे परमपिता, तो बोलो ये किसने याद किया और किसको? एकदम पकड़ना चाहिए कि तुमको कितने बाप है, तुम किसको पुकारते हो, भगवान किसको कहते हो। कहेंगे गॉड फादर, तो जरूर दो फादर है ना। आत्मा याद करती है गॉड फादर को। तुम्हारी आत्मा भी है और शरीर भी है। शरीर का तो लौकिक बाप है, आत्मा का बाप कौन है? जिसको कहते हैं परमपिता परमात्मा। ये किसने और किसको पुकारा है? उस बेहद के बाप का परिचय देना है, उनसे ही वर्षा मिलता है। यह भी उनको याद करते हैं। भिन्न भिन्न भाषाओं में भिन्न भिन्न नाम भी रख दिए हैं। कोई गॉड कहते हैं, कोई परमात्मा, कोई खुदा कहते हैं। सभी धर्म वाले याद जरूर एक को ही करते हैं, वह है सभी आत्माओं का बाप। वर्षा बाप से ही मिलता है। तुम आत्मा उनको पुकारती हो। दो बाप का परिचय देना है, हद का बाप और बेहद का बाप। भक्ति मार्ग में भक्त भगवान को याद करते हैं तो भगवान कहते हैं मैं आता हूँ, आकर तुमको शांति सुख देता हूँ, फिर मुझे कभी याद करने की भी दरकार नहीं होगी। तो पूज्य पुजारी पावन पतित भारतवासी ही बनते हैं, बाकी बीच में और धर्म स्थापन होते हैं। फिर वृद्धि को पाते पाते पिछाड़ी में वह भी सब तमो प्रधान बन जाते हैं। पिछाड़ी में सारा झाड़ आ जाएगा, वह खाली होगा तब फिर वापिस जाएंगे। तो अभी है पतित दुनिया, गाते हैं पतित पावन, तो जरूर पतित है ना। भारत पावन था, अभी पतित है। शिव बाबा आते जरूर है, परंतु कब आया कैसे आया वह भूल गए हैं। श्री कृष्ण नहीं कहते कि मैं शरीर धारण कर तुमको समझाता हूँ, यह तो निराकार बाप कहते हैं मैं इस द्वारा तुमको समझाता हूँ, तो वह अलग हो गया। श्री कृष्ण को तुम खुद ही गीता का भगवान मानते हो, यह तो कहते हैं मैं साधारण वानप्रस्थ वाले तन में प्रवेश करता हूँ। बाप कहते हैं मैं तुम्हारे जन्मों को जानता हूँ। शिव बाबा इसमें प्रवेश करते हैं। श्री कृष्ण को भगवान पतित पावन ज्ञान का सागर कह नहीं सकते, बल गीता हाथ में उठाते हैं फिर भी कहते हैं पतित पावन सब सीताओं का राम, राधे का कृष्ण नहीं कहते। राम अर्थात परमपिता परमात्मा, त्रेता राम त्रेता का राम कहे तो उनसे उच्च तो लक्ष्मी नारायण है, फिर उनका नाम क्यों लेते हैं? परंतु नहीं, है बात परमात्मा की। हेवनली गॉड फादर निराकार को ही कहेंगे, लिबरेटर गाइड बाप को ही कहते हैं। क्राइस्ट थोड़ी सबको लिबरेट करेगा, किसी का भी नाम नहीं ले सकते हैं। बाप ही आकर दुख से लिबरेट करते हैं, वही फिर गाइड बनते हैं। कहते हैं मैं तुमको रास्ता बताता हूँ, तुमको बाप ने आकर अपना बनाया है, तुम्हारा यह है ईश्वरीय जन्म, तुमको शिव बाबा से शक्ति मिलती है। तुम्हारा है साइलेंस बल, उनका है साइंस बल। वो बुद्धि से काम लेते हैं, उन्हें साइंस घमंडी कहा जाता है, जिससे विनाश करते हैं। सुख भी साइंस पर बहुत देती है, फिर विनाश भी कर देती है। तुमको तो वह एरोप्लेन आदि सब होंगे, हुनर तो रहता है ना। यह सब चीज़ें फिर यह सब चीज़ें फिर तुमको काम में आएगी। विलायत में बत्तियाँ ऐसी है जो बत्ती दिखाई नहीं पड़ेगी, सिर्फ रोशनी दिखाई पड़ेगी। सतयुग में भी ऐसे रोशनी रहती है। वैभव जो अभी यहाँ है वह तुमको वहाँ भी रहते हैं। तुमने साक्षात्कार किया हुआ है, वहाँ तो एक्सीडेंट आदि की बात नहीं रहती है, दुख की बात नहीं होती है। बाप आकर तुम्हारी सुख और शांति की मनोकामना पूरी करते हैं। मनुष्य शांति के लिए भटकते हैं, उनसे पूछना है कि तुमको अशांत किसने किया है? यह तुम जानते हो। अशांत है, अशांत यह पांच विकार ही करते हैं, परंतु यह समझते नहीं है, यह भूल गए हैं। आत्मा शांत स्वरूप है। हे आत्मा, तुम आई हो शांति देश से, फिर यह ऑर्गन्स लिए हैं, अभी तुम उनसे अलग हो जाओ, डिटैच हो जाओ। इसमें और कुछ प्राणायाम आदि करने की बात नहीं है। कहाँ तक गुफा में बैठेंगे? आत्मा कहती है मैं इन, इन ऑर्गन से डिटैच हो जाती हूँ, क्योंकि मैं थक गई हूँ, अभी इस शरीर को भूल जाती हूँ। अभी बाप कहते हैं तुम अपने स्वधर्म और स्वदेश को याद करो, तुम असूल वहाँ के रहने वाले हो, अपने घर को याद करो। कर्म तो करना ही है, कर्म बिना रह नहीं सकते। वह समझते हैं हम भोजन अपने हाथ से नहीं पकाते हैं, इसलिए कर्म संन्यासी नाम है, परंतु कर्म का संन्यास तो हो नहीं सकता। उनका तो एक ही धर्म ऐसा है जो गृहस्थियों के पास उनको खाना पड़ता है, इसलिए फिर गृहस्थियों के पास जन्म ले निवृत्ति मार्ग में जाना है, क्योंकि भारत को पवित्र बनाना है। भारत में प्योरिटी थी, सब प्योर थे, अब सब पतित है। बाप बैठ यह सब राज समझाते हैं। फिर कहते बच्चे और कुछ न करो, सिर्फ बाप को याद करते रहो तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे और तुम मेरे पास चले आएंगे। ड्रामा पूरा होना है। सतो रजो तमो से पास होकर अभी सबको वापिस जाना है।
अच्छा, मीठे मीठे सिखी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और नमस्ते बाबा नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, स्वयं को इस शरीर में भ्रुकुटी के बीच चमकती हुई मणि समझना है, स्वदर्शन चक्रधारी बनना है। दूसरी पॉइंट, अपने स्वधर्म और स्वदेश को याद कर शांति का अनुभव करना है, बुद्धि को भटकाना नहीं है, इस शरीर से डिटैच होने का अभ्यास करना है। वरदान, हर एक को प्यार और शक्ति की पालना देने वाले प्यार के भंडार से भरपूर भव। जो बच्चे जितना सभी को बाप का प्यार बांटते हैं उतना और प्यार का भंडार भरपूर होता जाता है। जैसे हर समय प्यार की बरसात हो रही हो, ऐसे अनुभव होता है। एक कदम में प्यार दो और बार बार प्यार लो। इस समय सबको प्यार और शक्ति चाहिए, तो किसी को बाप द्वारा प्यार दिलाओ, किसी को शक्ति, जिससे उनका उमंग उत्साह सदा बना रहे। ये विशेष आत्माओं की विशेष सेवा है। स्लोगन है, जो मायावी चतुराई से परे रहते हैं वही बाप को अति प्रिय है। जो मायावी चतुराई से परे रहते हैं वही बाप को अति प्रिय है। अच्छा, ओम शांति।